नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS BHARAT में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। उत्तर प्रदेश में दो लड़कों की जोड़ी के बारे में तो आप जानते ही होंगे। जी हां, सही समझ रहे हैं, हम rahul gandhi और akhilesh yadav के बारे में ही बात कर रहे हैं, जिनकी जोड़ी ने लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में जमकर बवाल मचाया था। इन दोनों के याराने ने जनता का दिल जीता, भारी संख्या में वोट बैंक हासिल किया था और BJP को उसी के घराने में बड़ा झटका दिया था। लेकिन शायद अब इस जोड़ी को किसी की नजर लग गई है। खबरें हैं कि यूपी के दोनों लड़कों की जोड़ी अब टूटने वाली है। दरअसल यूपी में दिन पर दिन congress और samajwadi party को लेकर ऐसी खबरें आ रही हैं, जिससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि दोनों के बीच कुछ तो गड़बड़ है। यूपी में होने वाले उपचुनाव में 10 सीटों के बंटवारे को लेकर अब तक rahul gandhi और akhilesh yadav दो कदम भी नहीं चल पाए हैं, जबकि गठबंधन को 6 महीने हो चुके हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि आगे बात बिगड़ सकती है। ऐसे में अभी मामला कहां तक पहुंचा है, आइए वो जानते हैं। congress और samajwadi party एक साथ BJP से कैसे लड़ पाएगी, जबकि उसके नेता आपस में ही लड़ रहे हैं। खास पार्टी के मुखिया, जी हां, सपा प्रमुख akhilesh yadav और congress नेता rahul gandhi के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा है। दोनों के बीच मनमुटाव की खबरें सामने आ रही हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यूपी के फूलपुर में जहां उपचुनाव होना है, वहां congress के संविधान सम्मेलन में जमकर हंगामा हुआ। मंच के सामने कार्यकर्ता आपस में ही भिड़ गए। कार्यकर्ता एक दूसरे पर मुक्के बरसा रहे थे। ये सब कुछ मंच से UP Congress के प्रदेश अध्यक्ष ajay rai और राष्ट्रीय महासचिव avinash pandey देख रहे थे। लोकसभा चुनाव में akhilesh yadav ने congress को उम्मीद से ज्यादा सीटें दी थी। तब राजनीतिक नफा नुकसान के लिए दोनों एक साथ आए थे, लेकिन अब उसी राजनीतिक नफा नुकसान के लिए दोनों एक दूसरे का हाथ छोड़ सकते हैं। सूत्रों का कहना है कि विधानसभा उपचुनाव से पहले दोनों दलों के बीच गठबंधन टूट सकता है और इसकी वजह बनेगा उपचुनाव में सीटों का बंटवारा। congress जितनी सीट मांग रही है, akhilesh yadav उसे इतनी सीट देने को तैयार नहीं है। इसी बात पर पेच फंस सकता है। दरअसल यूपी में 10 सीटों पर विधानसभा उपचुनाव होना है। इसके लिए congress 50-50 सीट शेयरिंग फॉर्मूला चाहती है, यानी 5-5 सीटों पर दोनों दल लड़े। लेकिन akhilesh yadav congress को 2 से ज्यादा सीटें देने को तैयार ही नहीं है। माना जा रहा है कि akhilesh yadav rahul gandhi से हरियाणा और जम्मू कश्मीर का बदला लेने की तैयारी कर रहे हैं। samajwadi party अपनी पार्टी का विस्तार करना चाहती है। इसी कोशिश में akhilesh yadav ने हरियाणा और जम्मू कश्मीर में rahul gandhi से सीट की मांग की थी।
लेकिन Rahul Gandhi ने samajwadi party हरियाणा और जम्मू कश्मीर में एक भी सीट नहीं दी, जिसके बाद मजबूरी में Akhilesh Yadav ने जम्मू कश्मीर में अपने दम पर उम्मीदवार उतारे। हालांकि ये कहना गलत नहीं है कि Akhilesh Yadav के कारण ही यूपी में अस्तित्व खोने की कगार पर खड़ी congress पार्टी को संजीवनी मिली थी। अब विधानसभा उपचुनाव में भी congress Akhilesh Yadav से उसी दरियादिली की उम्मीद जता रही है। साथ ही साथ उन्हें अकेले उपचुनाव लड़ने का तेवर भी दिखा रही है। और कहीं ना कहीं Rahul Gandhi से मिला ये धोखा Akhilesh Yadav शायद ही भूले होंगे और हो सकता है कि यूपी के उपचुनाव में congress को यही सबक सिखाना चाहते हैं। वैसे congress ने भी Akhilesh Yadav पर दबाव बनाने की रणनीति भी तैयार कर ली है। ऐसे में मुकाबला इस बार टक्कर का होना तय है। खैर, होता क्या है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS BHARat.